नमस्कार, मैं डॉक्टर राहुल पाटिल, कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट पुणे से। मुझे एक पेशेंट ने पूछा था, डॉक्टर साहब ईसीजी के बिना हार्ट अटैक डायग्नोज करना इतना डिफिकल्ट है क्या? उसका क्वेश्चन तो काफ़ी महत्वपूर्ण था। उसके लिए आंसर ये है कि हार्ट अटैक के डायग्नोसिस के लिए तीन चीज़ें होती है। एक है पेशेंट की कंप्लेंट्स, दूसरा है ईसीजी और तीसरा है एक blood test. ये तीनों में से अगर दो पॉजिटिव है तो आपका हार्ट अटैक का डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है। ईसीजी की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि हर पेशेंट में हार्ट अटैक के सिम्टम्स अलग-अलग होते हैं। क्लासिकल हार्ट अटैक का जो सिम्टम है उसमें सीने के बीच में कोई प्रेशर दे रहा है, वजन रख रहा है और ये पेन और डिस्कम्फर्ट इतना सीवियर है कि जैसे टाइम जा रहा है वैसे सीवियरिटी बढ़ रही है। ये डिस्कम्फर्ट आपके लेफ्ट शोल्डर में जा रहा है, राइट शोल्डर में जा रहा है, कभी-कभी लेफ्ट हैंड के पूरे उंगली तक जा सकता है। इसके साथ अगर आपको काफ़ी पसीना आए, मछली हो या उल्टी हो जाए तो ये सिम्टम आपका हार्ट अटैक का सिम्टम हो सकता है। ये क्लासिकल सिम्टम सिर्फ 70% लोगों में देखे जाते हैं। 30% लोगों में shoulder pain, back pain, jaw pain और 10% लोगों में सीवियर फॉर्म ऑफ एसिडिटी, ये भी हार्ट अटैक का सिम्टम हो सकता है। और ये सारे जो सिम्टम्स है जो बहुत विपरीत है, ये आपको गुमराह करते हैं डॉक्टर के पास पहुंचने के लिए और आप आपका महत्वपूर्ण जो समय है वो मिस कर देते हैं। आपके चेस्ट डिस्कम्फर्ट होने के बाद अगर 6 घंटे के अंदर आप हॉस्पिटल में पहुंचते हैं तो उस समय में ईसीजी नॉर्मल होना काफ़ी कॉमनली देखा जाता है। अगर कोई पेशेंट पहले 2 घंटे में आता है तो ईसीजी 90% ऑफ टाइम नॉर्मल हो सकता है और जैसे जैसे समय जाता है ईसीजी में एबनॉर्मलिटीज दिखती है। इसीलिए अगर आप हॉस्पिटल पहुंचते हैं और पहला ईसीजी नॉर्मल होता है और अगर आपको आपके डॉक्टर कहते हैं कि आपको रुकना पड़ेगा तो आपको रुकना ज़रूरी है, क्योंकि हर आधे और एक घंटे में आपके डॉक्टर ईसीजी निकालेंगे और यही समय है जब ईसीजी एबनॉर्मल हो सकता है।
उसके साथ ही एक blood test है जिसको बोलते हैं high sensitive troponin I, H S trop I. ये ऐसी टेस्ट है जो पहले सिक्स आवर्स में पॉजिटिव हो सकती है और, और आपका डायग्नोसिस कंफर्म हो सकता है। ये तीन जो चीजें हैं जिसमें चेस्ट डिस्कम्फर्ट, ईसीजी चेंज और blood test, इसमें से अगर दो पॉजिटिव आती है तो आपका हार्ट अटैक का डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है और ये समय शुरू हो जाता है आपकी लाइफ बचाने का और आपको हॉस्पिटल में एडमिट करके ट्रीटमेंट करने का। अगर आप हॉस्पिटल में समय से चलते पहुंच जाते हैं, डायग्नोसिस कंफर्म होता है, तो 100% आपकी लाइफ बच सकती है। हार्ट अटैक के बारे में अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं या मेरे क्लिनिक आ सकते हैं। धन्यवाद।